नमस्कार दोस्तो आज मैं आप सभी को कल्युक के सरवन कुमार से मिलाओंगा जी हाँ आपने सही सुना मैं आज आपको कल्युक के सरवन कुमार से मिलाओंगा बड़ी से बड़ी संख्या में जुड़ते जाए यह देखिए यहाँ पर दो भहिया हैं और अपने माता पिता को पर्क्रमा करा रहे हैं इनसे बात करेंगे हम जानते हैं कि एक थोड़ा सा हम आपको कश्ट देंगे आप थोड़ा से रुकेंगे कि आपका क्या नाम है परवीन जी तो यह आपके माता पिता हैं अच्छा माता है और एक भाई है अरे वा धन्या धन्या जयो और यह देखिए म तो आप कहा से परक्मा कर रहे हैं हरिद्वार से आए मैं आपको बता दूँ आप लगवाग अभी 25 किलो मीटर आ चुके हैं तो 25 किलो मीटर से इसी प्रिकार से आ रहे हैं आपका इसके पीछे कोई मनतव्य है माता-पिता की अच्छा माता और भाईया की चाहती फोड़ा कि अब सब्दा कर देख करके आख बरियां दोस्तों ऐसे कलियों के स्रवाण कुमार मिले हमको बहुत बात करें और यह है माता जी नमस्ते माता-जी राम-राम माता-जी क्या नाम है आपका जब को देजिए माता जी आप तो बड़ी ही खुस नसीव है कि आपको ऐसे पुतर परकमा करनी के आपकी इच्छा थी अरे जय हो जय हो तो आपको कश्ट नहीं होता है यह से हप लेकर के चल दे होता है लेकिन मैया की आपको इच्छा पूरी करनी है और यह देखिए भाईया यह आप बड़े भाईया च्छोटे भाईया आप पैरो से पिकला आँगे तो आपको तो लक्षमन जैसे भाईया मिलें अरे जय हो दन्या दन्या दोस्तों आप सभी से निवेदन करूँगा इस लाइब सेसन को जादा जादा शेयर कर देना सत नमन करता हूं यह दरश्य देख करके देखिए कितना आनंद ऐसे कलियों में पूर भारत में फैलनी चाहिए दोस्तों ऐसे पुत्र आज तक नहीं देखे मैंने जय हो जय हो और सभी से निवेदन करूँगा इसको जादा शेर है अरे वाँ मैया सेर नहीं मैं कहा हूं मेर पास तो सब्द भी नहीं है भाईयों के लिए भगवान को जना है भगवान को आपने ऐसे पुत्रों को जनम दिया है जनम दिया क्योंकि कलियों में